हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज इस वीडियो में हमारे पास आ चुका है Realme 11 Pro, जो कि realme का लेटेस्ट स्मार्टफोन है और आज की तारीख में under 25,000 one of the best smartphone है। ये phone out of the box realme UI 4 के साथ आता है, बहुत सारे features के साथ भरा हुआ है। आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं इस फोन के 40 अमेजिंग फीचर। तो अगर आप इस फोन में इंटरेस्टेड हैं तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा और मुझे बताइएगा नीचे कमेंट्स में कि आपको कौन सा फीचर सबसे ज्यादा अच्छा लगा। चलिए जल्दी से इस वीडियो को शुरू करते हैं। इस फोन की सबसे बड़ी खासियत तो यही है दोस्तों कि इसमें बहुत ही खूबसूरत कर्व्ड डिस्प्ले आपको देखने के लिए मिलता है। उसी के साथ इसमें काफी अच्छे लाइव वॉलपेपर्स भी आपको मिल जाते हैं। होम स्क्रीन के ऊपर लॉन्ग टैप करके अगर आप वॉलपेपर्स में जाएंगे, यहाँ पर काफी सारे डिफरेंट वॉलपेपर्स आपको दिए गए हैं। लाइव के अंदर अगर आप देखेंगे तो आपको ये ब्लोसम वाला वॉलपेपर भी दिया गया है, जो कि आपके स्क्रीन टाइम के हिसाब से आपको बताता रहता है कि आपने आज फोन कितना यूज किया है और आपके गोल के हिसाब से आपने कितना यूज ऑलरेडी कर लिया है। बहुत ही बढ़िया ऑलवेज ऑन डिस्प्ले भी इसमें आपको दिए गए हैं। बाय डिफॉल्ट एओडी डिसेबल आपको मिलता है। सेटिंग्स में वॉलपेपर एंड स्टाइल में अगर आप जाएंगे तो यहाँ पर एओडी आपको मिलेगा, इसको एनेबल कर दीजिए। और सबसे पहले आपको बताना चाहूंगा ओ इमोजी के फीचर के बारे में। ये बहुत ही खूबसूरत दिखते हैं दोस्तों। इस तरीके के इमोजीज हैं जिनको आप अपने एओडी के ऊपर सेटअप कर सकते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं अगर आप एओडी के ऊपर सेटअप करेंगे तो कुछ इस तरीके का लुक आपको इसके साथ फोन के ऊपर मिल जाएगा। ये ओ इमोजीज के बिना और भी काफी सारे अच्छे ऑप्शंस हैं एओडीज के अंदर, जैसे कि बिट इमोजीज अगर आप यूज करते हैं उसका एओडी क्रिएट कर सकते हैं, या फिर कैनवास का फीचर यूज कर सकते हैं। आप अपनी किसी पोर्ट्रेट फोटो का इस तरीके का एओडी आप क्रिएट कर सकते हैं। यही सेम फोटो आपकी लॉक स्क्रीन और होम स्क्रीन के ऊपर भी अप्लाई हो जाती है, जिसके बाद आपको इस तरीके का कुछ अमेजिंग एनिमेशन देखने के लिए मिल जाता है। एक और बढ़िया एओडी जो मुझे लगता है दोस्तों वो यहाँ पर एज क्लोक का है। अगर आप यहाँ पर देखेंगे, क्योंकि यहाँ पर एक एज डिस्प्ले है, कर्व डिस्प्ले है, तो स्पेशली आपको एज क्लोक के एओडीज दिए गए हैं जो कि स्क्रीन के एज के ऊपर दिखाई देते हैं। तो ये अगर आप यूज करते हैं ये भी आपके फोन को काफी कूल लुक दे देते हैं। वैसे एओडीज के अंदर आपको यहाँ पर कंटेक्सचुअल इंफॉर्मेशन को एनेबल करने का ऑप्शन भी मिलता है। मतलब कि अगर आप म्यूजिक सुन रहे हैं या फिर अगर आपने स्विगी या जोमेटो से कुछ ऑर्डर किया है उसका लाइव स्टेटस अगर आप देखना चाहते हैं तो वो सब इन ऐप्स के लिए आप देख सकते हैं, जो कि कुछ इस तरीके का आपको दिखाई देगा। अब अगेन क्योंकि कर्व डिस्प्ले है तो यहाँ पर एज लाइटिंग का फीचर भी दिया गया है जो कि और भी ज्यादा खूबसूरत दिखता है, क्योंकि अगर आप इस फोन में एज लाइटिंग यूज करते हैं तो ये जो कर्व्ड पार्ट है डिस्प्ले का उसके ऊपर ये शो होता है, जो कि एक्चुअली में जब आप यूज करेंगे तो बहुत ही खूबसूरत लगेगा। यहाँ पर वॉलपेपर एंड स्टाइल के अंदर ही आपको फिंगरप्रिंट एनिमेशन का ऑप्शन भी मिल जाता है, क्योंकि इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर है तो जब आप फिंगरप्रिंट सेंसर को यूज करते हैं तो किस तरीके का एनिमेशन आपको देखना है उसके काफी सारे ऑप्शंस आपको दिए गए हैं। वैसे इस फोन में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर को यूज करके एक बहुत अच्छा शॉर्टकट आप यूज कर सकते हैं। सेटिंग्स में Special Features के अंदर आपको एक क्विक लॉन्च का ऑप्शन मिलता है। इसको अगर आप एनेबल करेंगे तो यहाँ से आप इसको सेटअप कर लीजिए। जो भी ऐप्स आप इस शॉर्टकट में ऐड करना चाहते हैं वो ऐड कर दीजिए। उसके बाद जब आप फिंगरप्रिंट सेंसर को यूज करके फोन को अनलॉक करेंगे तो आपको प्रेस करके रखना है, छोड़ना नहीं है फिंगरप्रिंट को, उसके बाद यहाँ पर आपको ये सारे शॉर्टकट्स मिल जाएंगे और जिस भी ऐप को आपको ओपन करना है इस तरीके से आप जल्दी से ओपन कर सकते हैं। फ्लोटिंग विंडोज या फ्लेक्सिबल विंडोज अगर आपको यूज करना अच्छा लगता है, उसका फुल फ्लेज सपोर्ट आपको दिया गया है। कोई भी ऐप को ओपन कीजिए, रिसेंट्स में जाइए, यहाँ पर थ्री डॉट्स के ऊपर टैप करेंगे तो फ्लोटिंग विंडोज का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। इस तरीके से आपकी फ्लोटिंग विंडो काम करती है, आप इसको रिसाइज कर सकते हैं या फिर अगर आप मिनी में जाएंगे तो इसको साइड में प्लेस कर सकते हैं। बाय डिफॉल्ट आपको यहाँ पर कोई साइड बार भी नहीं दिया गया है, लेकिन उसको भी आप एनेबल कर सकते हैं। सेटिंग्स में Special Features के अंदर अगर आप जाएंगे तो यहाँ पर आपको स्मार्ट साइड बार का ऑप्शन मिलेगा, इसको बस यहाँ से इनेबल कर दीजिए। उसके बाद अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर कुछ इस तरीके का साइड बार आपको मिल जाएगा। इसके अंदर आप कोई भी शॉर्टकट प्लेस कर सकते हैं या फिर ऐप को रख सकते हैं। इसकी एक अच्छी चीज ये भी है कि यहाँ से अगर आप कोई भी ऐप ओपन करते हैं तो वो डायरेक्टली फ्लोटिंग विंडो के फॉर्म में ओपन होती है। लेकिन ये साइड बार को इनेबल करने का सबसे बढ़िया फायदा ये है कि अगर आप कोई वीडियो देख रहे हैं, किसी भी वीडियो वॉचिंग एप्लीकेशन में है, तो डायरेक्टली आपको बैकग्राउंड स्ट्रीम का ऑप्शन मिल जाता है, जैसे कि यूट्यूब प्रीमियम में आपको मिलता है। यहाँ पर फ्री में आप उस फीचर को यूज कर पाएंगे। उसके ऊपर अगर मैंने टैप किया, यूट्यूब बैकग्राउंड में चला गया है, म्यूजिक अभी भी प्ले हो रहा है, वीडियो जो है वो पोस्ट नहीं हुआ है। इसको अगर आप वापस से टैप करेंगे तो आप देख सकते हैं यूट्यूब में वीडियो अभी भी प्ले हो रहा है। एक और बहुत ही बढ़िया और one of the best features जो मुझे इस फोन में लगा, सेटिंग्स में अगर आप नोटिफिकेशंस में जाते हैं तो आपको स्मार्ट नोटिफिकेशन हाइडिंग का फीचर मिल जाता है। अगर आप चाहें तो अपना फेस डाटा इसमें ऐड कर सकते हैं और सिर्फ जब आपका फेस फोन के सामने होगा तभी नोटिफिकेशंस दिखाएगा फोन। अगर आपके बिना कोई आपका फोन यूज कर रहा है, आपने किसी को अपना फोन यूज करने के लिए दिया है, तो वो बंदा आपकी नोटिफिकेशंस नहीं देख पाएगा। अगर आपके व्हाट्सएप पे कोई मैसेज आए हैं या कोई भी नोटिफिकेशन है तो आप उन नोटिफिकेशंस को यहां से हाइड कर सकते हैं। बहुत ही बढ़िया फीचर है। इस फोन में वन हैंडेड मोड भी आपको नया वाला मिल जाता है। सेटिंग्स में, एडिशनल सेटिंग्स में अगर आप जाएंगे, यहाँ पर आपको वन हैंडेड मोड मिलेगा। इसको अगर आप एनेबल कर देंगे तो इस तरीके से पूरी स्क्रीन को आप नीचे की तरफ शिफ्ट कर सकते हैं। जैसे आईफोन में रीचेबिलिटी का फीचर होता है, वैसा कुछ फीचर है जो कि आप यहाँ पर यूज कर सकते हैं। क्योंकि फोन थोड़ा बड़ा है तो एक हाथ से यूज करने में आसानी हो जाती है। वैसे फोन को एक हाथ से यूज करने के लिए एक और बहुत अच्छा फीचर realme ने दिया है। अगर आप होम स्क्रीन के ऊपर लॉन्ग टैप करके यहाँ पर मोर के अंदर जाते हैं तो आपको आइकन पुल डाउन जेस्चर का ऑप्शन मिलता है। इसको बस आप एनेबल कर दीजिए। उसके बाद होम स्क्रीन के ऊपर अगर आपको एक हाथ से यूज करना है और ऊपर की कोई ऐप को ओपन करना है तो इस तरीके से साइड से स्वाइप कीजिए, सारी एप्लीकेशंस आपकी यहाँ पर नीचे आ जाएंगी। जिसको भी आपको ओपन करना है उसके ऊपर इस तरीके से ड्रैग कर दीजिए, तो वन हैंडेड यूसेज और आसान हो जाता है इस फीचर से। वैसे एक और फीचर जो पर्सनली मुझे बहुत अच्छा लगता है वो सेटिंग्स में डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस के अंदर नीचे आपको अडेप्टिव स्लीप का मिलेगा। अगर आप फोन के ऊपर रीडिंग वगैरह बहुत करते हैं तो ये फीचर बहुत हेल्पफुल है। बेसिकली अगर आप फोन को टच नहीं करते तो यूजुअली फोन थर्टी सेकंड्स में बंद हो जाता है, लॉक हो जाता है। लेकिन अगर आप अपने फोन की तरफ देख रहे हैं और ये फीचर को आपने इनेबल रखा है, जैसे कि अगर आप रीडिंग कर रहे हैं तो फोन आपका बंद नहीं होगा अगर आप इस फीचर को यूज करते हैं। सेटिंग्स में realme लैब के अंदर भी बहुत अच्छे features आपको दिए हैं, जैसे कि डुअल मोड ऑडियो का फीचर है। अगर आपने वायर्ड और वायरलेस दोनों ईयरफोन्स अपने फोन के साथ कनेक्ट किए हैं तो आप एक साथ दोनों में से आउटपुट ले सकते हैं। यहाँ पर अगर आप देखेंगे मैं वायर्ड और वायरलेस दोनों को एक साथ सेलेक्ट कर सकता हूं। अब मैं जो भी म्यूजिक प्ले करूंगा दोनों में उसका साउंड मुझे सुनाई देगा। ऐसे ही यहाँ पर आपको एक हार्ट रेट मेजरमेंट का फीचर मिलता है। अगर आप हार्ट रेट मेजर करना चाहते हैं तो जस्ट आप फिंगर को इस फिंगरप्रिंट सेंसर के ऊपर प्लेस कीजिए, कुछ सेकंड्स के बाद फोन आपकी हार्ट रेट शो करना शुरू कर देगा। हालांकि थोड़ा गिमिकी फीचर है, मेडिकल रीजंस की वजह से इसके ऊपर रिलाय मत कीजिए, लेकिन अच्छा फीचर है, इसको भी आप यूज कर सकते हैं। नेटवर्क की बात करूं तो बता दूं ये फोन एक 5G smartphone है, दोनों सिम पर 5G support करता है, लेकिन अगर आप 4G भी यूज करते हैं इस फोन के ऊपर, उसकी भी कनेक्टिविटी काफी अच्छी है। 4G प्लस कैरियर एग्रीगेशन का सपोर्ट इस फोन में आपको मिल जाता है। वैसे बेटर नेटवर्क के लिए इस फोन में एक बहुत ही अच्छा फीचर दिया गया है। सेटिंग्स में वाईफाई के अंदर, वाईफाई असिस्टेंट के अंदर अगर आप जाते हैं तो आपको डुअल चैनल एक्सेलरेशन का ऑप्शन मिलता है। इस ऑप्शन की मदद से आप अपने फोन पे मोबाइल डाटा और वाईफाई दोनों एक साथ यूज कर सकते हैं और बेहतर इंटरनेट कनेक्टिविटी दे सकते हैं। ये सब ऐप्स में ये फीचर जो है वो सपोर्ट करता है। उसी के साथ इस फोन में आपको वाईफाई टेथरिंग का सपोर्ट भी दिया गया है, मतलब कि जब आपका वाईफाई ऑन है, अगर आप हॉटस्पॉट को एनेबल करते हैं तो आपका वाईफाई बंद नहीं होता, बल्कि इस हॉटस्पॉट की मदद से आप अपने वाईफाई को आगे शेयर कर सकते हैं। एक तरीके से आप अपने फोन को एक वाईफाई एक्सटेंडर की तरह यूज कर सकते हैं। कंट्रोल सेंटर में अगर आप देखेंगे, यहाँ पर आपको मल्टी स्क्रीन कनेक्ट का ऑप्शन मिल जाएगा। इस ऑप्शन की मदद से आप अपने फोन को realme के पैड या फिर किसी भी पीसी के साथ कनेक्ट कर सकते हैं और अपने फोन को एक तरीके से दूसरे डिवाइस की मदद से कंट्रोल कर सकते हैं। इवन आपके फोन के मैसेजेस या कॉल्स अगर आप दूसरे डिवाइस से कंट्रोल करना चाहते हैं वो भी आप कर पाएंगे। आप डायरेक्टली ऐप्स भी दूसरे डिवाइस से कंट्रोल कर सकते हैं। इवन पीसी के ऊपर आप अपने फोन को बड़े ही अच्छे से कंट्रोल कर सकते हैं। कस्टमाइजेशन की बात करें तो और भी काफी सारा कस्टमाइजेशन है। सेटिंग्स में वॉलपेपर एंड स्टाइल के अंदर अगर आप देखेंगे, यहाँ पर आपको आइकन्स को कस्टमाइज करने का ऑप्शन मिल जाता है और बहुत सारे डिफरेंट ऑप्शंस हैं। आइकन का शेप, साइज सब आप चेंज कर सकते हैं। फोंट अगर आपको चेंज करना है वो भी ऑप्शन आपको दिया गया है। फोन की कलर्स आप चेंज कर सकते हैं या फिर क्विक सेटिंग्स के जो आइकन्स हैं उसका शेप भी आप चेंज कर सकते हैं। सेटिंग्स में डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस के अंदर एक बहुत ही अच्छा फीचर आपको वीडियो कलर एनहेंसर का मिल जाता है। अगर आप इसको एनेबल करेंगे तो आपके जो नॉर्मल वीडियोस के कलर्स हैं वो एचडीआर वीडियो जैसे आपको लगेंगे और एचडीआर वीडियोस के लिए एक फीचर वैसे आपको ब्राइट एचडीआर वीडियो मोड का भी दिया है, ताकि जब भी आप कोई एचडीआर वीडियो प्ले करें तो आपकी ब्राइटनेस ऑटोमेटिकली बढ़ जाए, ताकि आपको बेहतर एक्सपीरियंस मिल पाए। सेटिंग्स में साउंड एंड वाइब्रेशन में अगर आप जाएंगे तो नीचे आपको डोल्बी एटमॉस का सपोर्ट भी मिल जाएगा। इसके अंदर आप कस्टमाइज कर सकते हैं कि किस तरीके का साउंड एक्सपीरियंस आपको चाहिए। आपको कुछ प्रीसेट्स दिए गए हैं, हालांकि यहाँ पर इक्वलाइजर का सपोर्ट आपको नहीं दिया गया है। सेटिंग्स में नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार के अंदर आपको स्टेटस बार कस्टमाइजेशन का ऑप्शन भी मिल जाता है। अगर आप बैटरी स्टाइल को चेंज करना चाहते हैं, बैटरी परसेंटेज को चेंज करना चाहते हैं कि कहाँ आपको देखना है, उसी के साथ रियल टाइम नेटवर्क स्पीड आप एनेबल करना चाहते हैं, वो सब चीजें आप यहाँ से कर सकते हैं। सेटिंग्स में ऐप्स के अंदर अगर आप जाते हैं तो यहाँ पर आपको ऐप क्लोनर का ऑप्शन भी मिल जाता है। अगर आप डुअल ऐप्स यूज करना चाहते हैं, एक ही ऐप के दो अकाउंट्स आप अपने फोन में यूज कर पाएंगे, जैसे कि व्हाट्सएप के दो अकाउंट्स आपको यूज करने हैं, सिर्फ सोशल मीडिया ऐप्स के लिए इसका सपोर्ट आपको दिया गया है। इस फोन में प्राइवेसी या सिक्योरिटी रिलेटेड एक फीचर मुझे बहुत अच्छा लगा। सेटिंग्स में पासवर्ड एंड सिक्योरिटी में अगर आप सिस्टम सिक्योरिटी में जाते हैं तो यहाँ पर आपको मिलता है require password to power off का फीचर। इसको जरूर से आप एनेबल करके रखिए। अगर आपका फोन कभी चोरी हो जाता है तो वो पर्सन आपके फोन को बंद नहीं कर पाएगा जब तक आपका पासवर्ड जो है वो नहीं फिल इन करता।
सेटिंग्स में प्राइवेसी के अंदर वैसे आपको app lock, hide apps, private save जैसे ऑप्शंस भी मिल जाते हैं। अगर आप किसी ऐप को पासवर्ड प्रोटेक्ट करना चाहते हैं या फिर अपनी किसी भी फोटोज, वीडियोस, फाइल्स को पासवर्ड प्रोटेक्ट करके हाइड करना चाहते हैं तो वो सब features आप यहाँ से यूज कर सकते हैं। सेटिंग्स में एडिशनल सेटिंग्स के अंदर आपको जेस्चर एंड मोशंस का सपोर्ट भी दिया गया है। काफी डिफरेंट तरीके के जेस्चर्स आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। स्क्रीन ऑफ जेस्चर्स भी हैं, जब आपका स्क्रीन बंद है तो कुछ ड्रॉ करके आप कोई एक्शन परफॉर्म कर सकते हैं, म्यूजिक को कंट्रोल कर सकते हैं या फिर डायरेक्टली कोई ऐप को ओपन कर सकते हैं। सेटिंग्स में अबाउट डिवाइस के अंदर अगर आप चाहते हैं तो यहाँ पर आप रैम के ऊपर टैप करेंगे तो वर्चुअल रैम का फीचर यूज कर पाएंगे। मेरे पास यहाँ पर बारह जीबी रैम वाला वेरिएंट है। इस फोन में आप बारह जीबी रैम को ही एक्सपैंड भी कर सकते हैं, मतलब ओवरऑल ट्वेंटी फोर जीबी तक रैम का एक्सपीरियंस आप ले सकते हैं। स्क्रीनशॉट्स कैप्चर करने के लिए भी कुछ अच्छे ऑप्शंस आपको दिए गए हैं। अगर आप एक नॉर्मल स्क्रीनशॉट कैप्चर करते हैं तो यहाँ पर आपको स्क्रोलिंग स्क्रीनशॉट का ऑप्शन मिल जाता है। उसी के साथ अगर आप थ्री फिंगर से इस तरीके से टैप करके रखते हैं तो आप ये सिलेक्टिव स्क्रीनशॉट भी कैप्चर कर सकते हैं। उसी के साथ अगर आप गेमिंग करना पसंद करते हैं तो आपको गेम साइड बार का ऑप्शन भी मिल जाता है। गेमिंग सिस्टम के अंदर बहुत सारे ऑप्शंस यहाँ पर आपको दिए गए हैं। आप किसी भी ऐप को डायरेक्टली फ्लोटिंग विंडो में ओपन कर सकते हैं। आप यहाँ से प्रो गेमिंग मोड को एनेबल कर सकते हैं या फिर अगर आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो और बहुत सारे ऑप्शंस हैं, जैसे कि वॉइस चेंजर आप यूज कर पाएंगे या फिर सिस्टम स्टैट्स को भी स्क्रीन के ऊपर शो कर सकते हैं। चलिए कैमरा के भी कुछ अच्छे features आपको बता देता हूं। सबसे पहले वीडियो के अंदर आपको बता दूं कि आपको ट्रैकिंग शॉट का ऑप्शन दिया गया है। बेसिकली अगर आप किसी ऑब्जेक्ट के ऊपर फोकस करते हैं तो फोन ऑटोमेटिकली उस ऑब्जेक्ट को ट्रैक करता रहता है और फोकस को शिफ्ट करता रहता है ताकि वो ऑब्जेक्ट जो है वो फोकस में रहे। उसी के साथ यहाँ पर आपको बुके वीडियोस मतलब कि पोर्ट्रेट वीडियोस का ऑप्शन दिया गया है। बोथ रियर कैमरा और फ्रंट कैमरा दोनों में आप पोर्ट्रेट वीडियोस को यूज कर सकते हैं। एक और बहुत ही बढ़िया फीचर कैमरा के अंदर अगर आप 100 मेगापिक्सल वाले मोड में जाएंगे तो यहाँ पर आपको सिंगल टेक का मिलेगा। इसके ऊपर अगर आप टैप करेंगे तो एक ही फोटो को कैप्चर करके फोन जो है वो मल्टीपल फोटोज आपको आउटपुट में दे देगा। डिफरेंट डिफरेंट कंपोजिशन में आपको वो फोटोज मिलेंगी। क्योंकि 100 मेगापिक्सल की फोटो है तो इवन आपको क्वालिटी में ज्यादा ड्रॉप नहीं मिलेगा। तो ये एक बहुत अच्छा फीचर है जो आप यूज कर सकते हैं। और फोटोग्राफी मोड्स की बात करें तो यहाँ पर आपको स्ट्रीट मोड मिल जाता है जिसमें आप ऑटोमेटिकली जूम करके कंपोजिशन सेलेक्ट कर सकते हैं। उसी के साथ नाइट मोड मिल जाता है जिसमें आप प्रो मोड भी यूज कर सकते हैं। मोर के अंदर अगर आप चल जाते हैं तो इस फोन में आपको स्लो मोशन वीडियोस का सपोर्ट भी दिया गया है। हालांकि सिर्फ रियर कैमरा में फुल एचडी क्वालिटी में आप स्लो मोशन रिकॉर्ड कर पाएंगे। मोर के अंदर ही आपको डुअल व्यू वीडियो का सपोर्ट भी दिया गया है। अगर आप फ्रंट कैमरा और रियर कैमरा दोनों के साथ एक साथ वीडियोस कैप्चर करना चाहते हैं तो वो चीज आप इसकी मदद से कर सकते हैं। एक और बहुत ही यूजफुल फीचर यहाँ पर आपको स्टारी मोड का दिया गया है। अगर आप स्टार्स को कैप्चर करना चाहते हैं वो चीज आप इस मोड की मदद से कर पाएंगे। वैसे अगर आपने ट्राइपॉड यूज किया है तो ज्यादा बेहतर फोटो आएगा, लेकिन इस फोन में आप हैंड हेल्ड भी स्टार्स को कैप्चर कर सकते हैं। उसी के साथ दोस्तों यहाँ पर आपको ग्रुप पोर्ट्रेट का ऑप्शन भी दिया गया है। अगर एक से ज्यादा लोगों का पोर्ट्रेट फोटो आप कैप्चर करना चाहते हैं तो इस मोड को आप यूज कर लीजिए। फोन ज्यादा फेसेस को ट्रैक करेगा और सबको फोकस में रख के अच्छी फोटो आपको दे देगा। चलिए दोस्तों अभी के लिए इस वीडियो में यही था। I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा और मुझे बताइएगा नीचे कमेंट्स में कि आपको कौन सा फीचर सबसे ज्यादा अच्छा लगा। चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर आप ऐसी और इंटरेस्टिंग वीडियोस देखना चाहते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।